हेलो एवरिवेन, वेलकम बैक माई चैनल, आई होब कि आप से भी लोग बहुत अच्छे होंगे, तो अच्छे रहिए, स्वस्त रहिए, मस्त रहिए, हस्ते रहिए और ऐसे ही मेरे वीडियोस देखते रहिए तो आज मैं लेकर आई हूँ, आप लोगों के लिए बहुत ही यूसफुल और यूनिक वीडियोस, जिससे कि मैं आज आपको यहाँ पर बताने वाली हूँ, कि आप मतलब बास्केट पगरा कब वैसे मैं पहले भी वीडियो डाल चुकी हूँ, और वो उस वीडियो को भी आप आफट से स्टार्ट करते हैं वीडियो, तो यहाँ पर देखिए, मैंने कुछ इस तरीके की बास्केट को भाई किया है, और यह इस तरीके की मार्केट में आपको अगर आप लोकल मार्केट वगरा से इस तरीके की मार्केट लेंगे तो बहुत ही मतलब सस्ती मिल जाती है, क कोई किसी का प्राइस थी से है किसी का पैते से कुछ इस तरीके से मैंने मतलब इतनी सारी बैसकेट बाइए की है और इनका मैं डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आपको यूज बताऊंगी आज मैं पचास से भी जाद आपको इसके यूज बताऊंगी कि आप किस तरीके से हम इस तरीके के महेंगे और्गनाइजर्स वगेरा खरीदते हैं अपने कपड़ों को सीफ रखने के लिए जैसे की अच्छी सी वो और्गनाइज वगेरा रहे तो आप इस तरीके की मतलब तरीके की बास्केट का यूज कर सकते हैं आप इन कपड़ों कुछ इस तरीके से फोल करके हैं मेरा मोच्फ यह है कि हाँ आप इस तरीके से बसके राइंज करके सकते है और आपके में घर में फ्युक्ते बी मेंगरिं और दो playable कि ऎसी करेंगे और और अब सब्सक्र्व हो को अब दुज्द घंगे और देगे और नामि के साथ were return में कुछ इस तरीके से around करके रख सकते हैं ठीके इस तरीके से देखिए आप रख सकते है और अगर जिसरे की space की खमी है आपके पास जैदा space नहीं है इस तरीके से basket वगयरा रखने के लिए तो आप इनको एक के उपर एक करके भी कुछ इस तरीके से रख सकते है ठीक है जैसे यहाँ पर दो को भी एक क्यूपर एक रख सकते है और नहीं तो आप चाहे तो और अगर जैसे आपके वास उपर का सरफेस जादा है तो आप 3 layer में भी इसको arrange करके रख सकते है आप चाहे तो इसको horizontal में भी रख सकते है और वर्टिकल में भी रख सकते है जैसा आपके पास space हो आप उसके according इनको रख लीजे तो यह देखे यहाँ पर इस तरीके से रखे और जब भी आपको use करना हो आप बासकेट उतार के आराम से use कर सकते है और यह देखे आप इस तरीके से भी इनको अरेंज करके रख सकते है इससे क्या है कि काफी ज़्यादा space भी बच जाता है और चीजे भी काफी आसानी से मिल जाती है और देखने में भी अच्छी लगती है तो यहाँ पर देखे हैं यह मेरी study travel है बच्चों की जो कि मैं पहले दिखा चुकी है कि इसमें मैं आर भी कुछ उगार की थे जिसका वीडियो अलरीडी मैं पहले सेयर कर चुकी हूँ तो आज कुछ और डिफरेंट तरीका बताने वाली होती कि यहाँ का जो यह है खाली है और यहां पर मैं इस तरीकी से बास्केट अरेंज कर दूँगा अब पता है बच्चों की स्टेशनरी से रिलेटिट तो कितने सहरा आइटम होते है और वो इदर उदर बिखरी पड़े रहते हैं तो आप इस पे स्टेशनरी का सामान भी बच्चों का रख सकते हैं तो यहां पर मैं तीन बास्केट अरेंज करूंगी तो एक बास्केट में जो बच्चों के सामान होता है लाइक उनकी सीट्स वगएरा जो होती हैं गिल्टर सीट्स होती हैं तो उन सब को मैं यहां पर इस तरीके से अरेंज करके रख दूँगी जो उनके कलर्स वगएरा होती हैं सारी चीज़े एक ही अगर बास्केट में रखी होंगी तो वो इधर उधर नहीं ढूंडेंगे और सारी चीज़ों को इधर उधर नहीं मतलब बिखेरेंगे सारे होगा तो एक ही बास्केट में होगा और बास्केट में कैसे भी रख दे accurate ही रहने वाली है कोई भी चीजी दर उदर missing नहीं होगी तो इस तरीके से आप एक एक बास्केट वगरा set कर लीजेगा और तो यहाँ पर दीखें मैंने इस तरीके से बच्चों का जितना भी stationary से related सामान था हो एक बास्केट में यहाँ पर इस तरीके से कर दिया है ठीक है यह देखिए पूरी बास्केट मैंने भर दिया जितने भी colors वगरा थे और अब जो दूसरी वाली बास्केट है तो इसको पहले मैं side से रख देती हूँ और दूसरी वाली बास्केट में आम मैंने यहाँ पर इस तरीके से जो फोन बगएरा के कवर होते काफी ठेक होते हैं तो मैंने इनको यूज किया है और इस तरीके से इनको अरेंज कर दोगी बच्चों के पैन बगएरा है, कटर बगएरा है इनको इस टेस्नरी का सामान है पूरे घर में बहुत जादा बिखरा रहता है, इस से घर मैसी भी बहुत ज़्यादा दिखता है और क्योंकि बच्चों की पड़ाई लिखाई के बहुत ज़्यादा सामान हो जाता है तो आप इस तरीके से अरेंज करके रख सकते हैं हर किसी चीज में तो यहाँ पर कुछ में मेरे जो मेडिशन वगेरा थी वह एक में मैंने करके रखे हैं कुछ इस तरीके से उठाकर आप यूज कर सकते हैं तो काफी ज्यादा सामान इसमें आ जाता है और सबसे मड़ी भात होती है कि हर सामान आपको अपनी आसानी से और एक ही जगे पर मिल जाएगा आपको अपनी प्रॉपर प्लेस पर मिल जाएगा तो यहां पर दिखिए अब यह वाली बास्केट है तो बच्चों की जो एक्स्टर नोटबुक्स वगेरा होती हैं तो उनको भी आप रख दीजे क्योंकि अगर दो या तीन बच्चे हैं तो सबकी बुक्स एक दूसरे में मिक्स हो जाते हैं फिर वो अपनी की चक्कर में द मतलब दिमाग लगाएंगे और जगह डोनेंगे तो आपको मिली जाएगा लाइक अब यह देखिए मेरे टेफिल के नीचे वाला पोर्शन आप इसा खाली ही रहता था तो मैं इन वास्केट को यहां पर रखने वाली हूं कुछ इस तरीके से क्योंकि बिल्कुल नीचे का लोवर पार्ट है अब देख सकते हैं फिलोर से बस थोड़ा सा ही उपर है जो कि मतलब इसके हैंडल लगे हुए हैं तो मैंने इनको यहां पर ही अरेंज कर दिया और यह बहुत ही अच्छे से यहां पर अरेंज हो गए हैं और देखिए यहां से देखने में भी किसी को पता किया हुआ है और देखिए यहां पर देखने में भी अच्छा लगता है ऐसा नहीं है कि मैं ऐसी लुक दिखता है इस तरीके से और यहां पर इस तरीके से मैंने यह जो पेपर है तो मैं इससे को कवर करके भी रख देती हूँ अगर मैं कवर नहीं भी करती हो तो भी देखन का सामान मैंने इन वैरेज कर दिया है अगर आप जाते हैं कि आपको एकदम से सेम लुक मिले अलग-अलग अगर एक ही कलर की बास्केट नहीं मिलती हैं तो आगे से कवर कर सकते हैं उनको जैसे कि आप मतलब एक जैसी देखने में मिल जाए तो गाइस नेक्स टिप्स है कि कीशन में चेयां कीशन मीलग बताते हैं तो देखें इस तरीके की बास्केट है मेरे पास तो यहां पर सबसे पहले देखें यह जग जगाए का आपको इसको कहां पर लगाना है तो मैंने इसको यहां पर लगा के दिखा रही हूं आपको तो यहां बती कि आपको कुछ इस तरीके से ऐसे सेट कर लेना है और इसके बाद आप चाहें तो कितना भी सारा सामान इसके अंदर रख दीचिएगा और फिर इस तरीके के प्लैटर वगएरा गार आप ढूंडेंगे तो आपको घर में मिली जाएंगे नहीं हो तो आप कार्टबूर वगएरा का यूज़ कर सकते हैं यह मेरे बच्चों का पैड है जोगी खराब हो गया था तो मैं उसको यूज़ कर रही हूँ और उसके उपर आप फिर से अपनी दूसरी वाली जो बास्केट है उसको अरेंज कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं अपनी वही वाली बास्केट को दिखा रही हूँ इसके बास्केट रखे तो लंबा आप जितना चाहे उतना बना लीजिए इसी तरीके से मैं यहाँ पर थ्री लेयर का यह आपको दिखा रही हूँ पर आप चाहे तो आप अपना फूर या फाइव लेयर का इसली तरीके से बना सकते हैं और इसको जब भी आपको यूज करना हो तो आप इस तरीके से प्लैडर को खिसका कर यूज कर सकते हैं कुछ इस तरीके से यह बहुत ही आसानी से यूज हो जाए हैं तो आप इस तरीक यह फोक्त किया यह गैस का कवर ठाख गोड़ा यूं मे अपने के नीचे लगा crian द वैसे रोमीरा के नीचे ला कर सकते हैं यह यह फिर सकते हैं दो मैंने आप ऐसकेट के का कियो बाज लिए मैंने कुछ थया दोआते हैं वहाँ पर मुझे सेस्थी मिल रही थी तो मैंने इनको इस तरीके से यूज़ करूँगी इस तरीके से रखके अब क्या है कि अलमीरा के पीछे भी काफी ज्यादा स्पेस होता है है ना तो यहाँ पर इजी तरीके से दो वास्केट आ जाएंगी पहले मैंने मेजर किया तो दो बासकेट इजी तरीके से आ गई थी अगर होरिजोंटल में नहीं आ थी तो वर्टिकल में भी रखकर यूज कर सकते हैं तो इस तरीके से आपके जितनी भी मतलब एक्स्टर सामाने हैं यहाँ पर मैं तो अलमीरा के नीचे सूज वगएर ही रख होता है तो आप वहां पर यह चेयर वगएरा के नीचे भी इस तरीके से बना के रख सकते हैं जो कि एक हेड़न प्लेस होता है आप वहां पर इसको यूज कीजेगा क्या यह चीज ने बिजिवल भी नहीं होती है अच्छी भी लगती है रखी हुई और सबसे बड़ी बात असानी से और सई समय पर सई चीज हो में मिल भी जाती है तो इस तरीके से दिए मैंने पीछे की साइड ऑरड़ी रख दी थी और यह आगे मैंने यहां पर इस तरीके से अरेंज किया है सेम फिर से रिपीट करूँगी अगर आपको इनको आगे से अच्छा सा लुक देना है तो आप इनको कवर कर सकते हैं एक ही रैप पेपर से तो ये देखने में बहुत और भी अच्छा लगेगा अब इसको आप आराम से मतलब निकाल सकते हैं इस तरीके से खिसका के अपनी चीज़ों को यूज कर सकते हैं और इसको मैंने ज्यादा टच नहीं किया है तो क्या है कि कभी आपको जरूरी नहीं कि आप हाँ से इसको पैर से भी निकाल के इस तरीके से पैर से खिसका कि अपने सूज वगरा निकाल सकते हैं पैर से ही उसके बाद आप उसको कर सकते हैं जरूर नहीं कि आपको हाँ से ही टच करके निकालना पड़े तो आप इस तरीके से अपने पैर वागेड़ा का भी यूज कर सकते हैं तो गाइस ये था मेरा आज का वीडियो आई होप कि आप लों को पसंद आया हो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा क्योंकि मैं इस तरीके के यूसफुल और यूनिक वीडियो हमेशा लेके आती रहती हूँ जो हमारे एकदम से लो बज़ेट में है और मैंने आपको सिर्फ यहाँ पर आइडिया प्रवाइड किये हैं और भी आप माइंट थोट लगा सकते हैं कि आप इनक पास्केट को कहा अजया है